Hello friends, welcome to Student Pedia. Teaching aptitude के 10 MCQ question every day discuss कर रहा हूं आपके साथ। ये पार्ट 16 है, अदर्स पार्ट भी आप देख सकते हैं। सर्च करना है Student Pedia teaching aptitude MCQ questions, वो सर्च लिस्ट में टॉप पे आ जाएगा। और बतला दूं, जितने भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जहां पर teaching aptitude MCQ questions पूछे जाते हैं वहां पर ये वीडियो काम आने वाली है, क्योंकि क्वेश्चंस बिल्कुल सेम रहता है, यहाँ पर ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते। क्योंकि आप देखें तो यहाँ पर जो है आपको चेक किया जाता है आप कैसा सोचते हैं, आपकी मेंटल एबिलिटी कैसी है यहाँ पर क्वेश्चंस को प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो कि रिलेटेड है टीचिंग से। तो यहाँ पर जो है आपको बस करना क्या है, प्रैक्टिस करनी है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका अच्छा स्कोर यहाँ पर रहेगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 151 की। बोला गया है the difficulty begin faced in the context of essay type question is that. फिर ऑप्शंस आपको दे दिए गए हैं। आप देखिए यहाँ पर जो डिफिकल्टी होती है, कंटेक्स्ट बोला गया है एसे टाइप क्वेश्चन में, वो क्या होता है। यहाँ पर आपको ऑप्शन ये देखने को मिलेगा, बोला गया है the entire study material can not be covered in it, पूरा जो है स्टडी मटेरियल वो कवर नहीं हो पाता ऐसे में। बोला गया है few question can be asked, बहुत सा कम क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ऐसे में के लिए। बोला गया है it is difficult to define the norm for the evaluation method, तो यहाँ पर जो है ये डिफिकल्ट होता है यहाँ पर डिफाइन करना नॉर्म जो होता है इवैल्यूएशन के लिए उसके लिए। और बोला गया है यहाँ पर ऑल ऑफ दिस, कौन सा सही है तो बता दूं, आप हमेशा याद रखिए जितने भी ऑप्शंस यहाँ पर बताए गए हैं ऐसे के लिए सारे करेक्ट है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती है, जैसे क्वेश्चन लिमिटेड हो जाता है, सारे स्टडी मटेरियल को आप कवर नहीं करते ऐसे के लिए, और यहाँ पर कहीं ना कहीं इवैल्यूएशन में भी प्रॉब्लम होती है, तो सारे यहाँ पर सही होंगे। क्वेश्चन नंबर 152 देखे, बोला गया है in your you in your view the profession of a teacher is, फिर आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं। टीचर का प्रोफेशन कैसा है, बोला गया स्टॉप गैप अरेंजमेंट है, प्रॉफिटेबल है, full of fun and frolic है, द बेस्ट है। तो बतला दूं आप टीचिंग प्रोफेशन पे आ रहे हैं क्योंकि ये बेस्ट है। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट यहाँ पर होने वाला है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 153 की। यहाँ पर बोला गया है some of your friend make fun of a teaching profession, in such a situation what do you do, what will you do as a teacher. तो एज अ टीचर यहाँ पर आपको बोल दिया गया है आप टीचर हैं, आपके दोस्त यहाँ पर मजाक बना रहे हैं आपका कि कैसा प्रोफेशन तुमने चूज़ कर लिया है, ऐसे में क्या करेंगे आप, उन्हें जो है मनाएंगे कि आपका ओपिनियन गलत है। ऑप्शन बी बोला गया है you will think about the abandoning the teaching profession, आप टीचिंग प्रोफेशन को छोड़ देंगे। बोला गया है you will try to find a new profession, आप न्यू प्रोफेशन जॉब जो है ढूंढेंगे यहाँ पर। ऑप्शन डी बोला गया है you will stop interacting with such friends, आप जो है फ्रेंड्स से यहाँ पर रिलेशन खत्म कर लेंगे, इंटरैक्ट नहीं करेंगे। बताइए कौन सा यहाँ पर सही होगा। ऑप्शन डी काफ़ी लोगों को सही लग रहा होगा, पर बतला दूं ऐसा ये जो है नहीं होने वाला यहाँ पर, क्योंकि एज अ टीचर आप सोचे तो यहाँ पर जो है आपसे आइडियलिस्टिक आंसर अप्रोच होना चाहिए आपका, और आंसर जो है आइडियलिस्टिक थोड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा, you will convey them that their opinion is wrong. तो यहाँ पर जो है ऑप्शन ए करेक्ट होने वाला है।
154 क्वेश्चन देखे, बोला गया है friend of your get an article publish under his name, you had written that article and given it to him, you would. आपने एक आर्टिकल लिखा, फ्रेंड को दिया, फ्रेंड ने पब्लिश करा लिया, ऐसे केस में आप क्या करेंगे? बोला गया है आप जो है लीगल एक्शन लेंगे, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी बोला गया है क्रिटिसाइज करेंगे सबके सामने उनके। ऑप्शन सी बोला गया है talk him peacefully and make him realise that he had committed a mistake. आप उससे शांतिपूर्वक बात करेंगे और बोलेंगे आपने गलत काम किया है यहाँ पर। और जो है यहाँ ऑप्शन डी बोला गया है warn him not repeat such mistake in future. आप देखिए ऑप्शन ए, बी और यहाँ पर डी में एग्रेशन आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो है एज अ टीचर आपसे एक्सेप्ट नहीं किया जाता कि आप जो है यहाँ पर एग्रेशन शो करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी बिल्कुल सही होने वाला है। यहाँ पर 155 की बात करें, बोला गया है if one of your student calls you on the road outside the school then you would, आपको एक बच्चा आपकी क्लास का बाहर जो है रोड साइड यानी स्कूल के बाहर आपको आवाज़ लगाता है, कॉल करता है, तो यहाँ पर जो है आप क्या करेंगे? बोला गया है डांटेंगे उसे उसके बिहेवियर के लिए, आप उसे सुनेंगे, कॉल बट मूव अवे, आप सुनेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, इग्नोर कर देंगे। Understand his objective of calling you and help him, आप उसकी कोशिश करेंगे जानने की क्या ऑब्जेक्टिव है, क्यों आवाज़ लगा रहा है। बिल्कुल ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होने वाला है। 156 देखिए, बोला गया है student invite you to visit his home, what you do in such situation. आपको यहाँ पर एक स्टूडेंट इनवाइट करता है घर में, तो आप क्या करेंगे? You will never visit his home, आप कभी नहीं जाएंगे। You will tell him that you have do do not have time to pay visit, आपके पास टाइम नहीं विजिट करने के लिए। If the purpose of visit is important you will certainly call on him, आप जो है यहाँ पर पर्पस अगर यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो आप विजिट कर लेंगे। Generally you will respect his feeling. क्या करना होगा आपको यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी करेक्ट होने वाला है। If purpose of visit important है तो बिल्कुल आप वहाँ पर जाएंगे। 157 क्वेश्चन देखिए, बोला गया है even after explaining so many time a student has not been able to understand your point, in such situation you would. एक जो है बच्चा आपकी बातें समझ नहीं पा रहा, आप उसे रिपीट कर रहे हैं फिर भी समझ नहीं रहा है, ऐसे में क्या करेंगे आप? बोला गया है stop paying attention to that student, आप जो उसे अटेंशन नहीं देंगे। Think about a new method of explaining, आप नए मेथड यहाँ पर ढूंढेंगे कैसे इसे एक्सप्लेन किया जाए। Suggestion him to study through tuition, आप ट्यूशन भेज देंगे, उसे बोलेंगे आप जो है ट्यूशन जाइए, यहाँ पर आप नहीं समझ पा रहे हैं, इन्फॉर्म कर देंगे प्रिंसिपल को। बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन बी जो है यहाँ पर सही होने वाला है। एज ए टीचर आपको अलग मेथड यहाँ पर जो है ढूंढना होगा जिससे आप एक्सप्लेन कर सके अपनी बातों को। 158 देखें, बोला गया है you are a teacher and do your work with complete dedication, you will expect that. यहाँ पर जो है आप क्या उम्मीद रखते हैं, जैसे आप अपने काम अच्छे से कर रहे हैं, कंप्लीट डेडिकेशन के साथ कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर उम्मीद रखते हैं आपको प्राइज मिले। यहाँ पर बोला गया है your name should be published in newspaper, a few word should be stated in your honour on a special occasion, you should be given an advance increment, पैसा आपको पहले दे दिया जाए। कौन सा सही होगा? बिल्कुल एक टीचर अच्छा काम करता है तो उसे उम्मीद होती है कि उसके जो है सम्मान में कुछ वर्ड्स कहे जाए स्पेशल ओकेजन में, ठीक है, जैसे टीचर डे हो गया उस टाइम पे जो है तारीफ़ की जाए उनके लिए।
159 की बात करें, बोला गया a teacher should study and continuous basis so that he is able to. यहाँ एक जो है टीचर को अच्छे से पढ़ना चाहिए कंटिन्यूअस बेसिस में, और तो उससे क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा उसके फिर ऑप्शंस आपको दे दिए गए हैं। इंप्रूव होगा, इन्हांस करेंगे हिज टीचिंग एबिलिटी को, डोमिनेट हिज स्टूडेंट करेंगे, become more useful for his student, get respect among his colleague. बताइए कौन सा यहाँ पर करेक्ट होने वाला है। बिल्कुल ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। आप जितना एज ए टीचर पढ़ेंगे उतना ही यूजफुल होंगे अपने स्टूडेंट्स के लिए। 160 क्वेश्चन देखते हैं, बोला गया है in your class the son of principal is also one among them among the student, he is engages in an act of indiscipline you would. फिर आपसे पूछा गया जैसे एक प्रिंसिपल है उसके जो है सॉन भी यहाँ पर आपकी क्लास में स्टूडेंट है, वो जो है बदमाशी करता है या इन्वॉल्व होता है इनडिसिप्लिन एक्टिविटी में, तो क्या करेंगे आप? अटेंशन नहीं देंगे, आप उसे डांटेंगे यहाँ पर। या यहाँ पर जो है आप अगर ऑप्शन देखें तो बोला गया है behave with him in the same manner in which you would have behave with any other student of your class. आप सेम मैनर में बिहेव करेंगे जैसे आप अदर बच्चों के साथ करते हैं। Give him a harsh punishment so that he understand that you do not give any leeway to the principal. आप उन्हें कुछ छूट ना दिए हैं, जैसे यहाँ पर जो है होता है कि आप पिटाई कर दे रहे हैं उसकी कि लगे ना कि जो है आपने यहाँ पर छूट दिया है, ठीक है। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही होगी, बिल्कुल यहाँ पर ऑप्शन सी यहाँ पर हो सक सही होगा। क्यों होगा सही? क्योंकि आप जो है यहाँ पर एग्जाम्पल सेट करेंगे कि हम हमारे लिए कोई भी बच्चा बड़ा या छोटा नहीं है, यहाँ पर कोई भी जो है मैटर नहीं करता, इसलिए आप सेम बिहेव करेंगे जैसे अदर स्टूडेंट के साथ करते हैं। तो होप आपको समझ में आ गया हो, कुछ डाउट हो तो जरूर मुझसे पूछ सकते हैं। ये 160 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, अदर क्वेश्चन भी अलग पार्ट में आपको देखने को मिल जाएंगे। Thanks for watching, best of luck.